ROSETree दो चार
अरे आज जंगल में इतना शोर कैसा? जगा दिया मुझे तो।
उल्लू जी, सारे पक्षी अपनी अपनी बड़ाई कर रहे हैं और शोर मचा रहे हैं।
अच्छा, जरा मैं भी सुनता हूँ कौन कैसा शोर मचा रहा है।
रंग सलेटी, पंजे गुलाबी, गुटर गू की भर कर चाबी, दिन भर शोर मचाता हूँ, कबूतर मैं कहलाता हूँ। कुटर को कुटर को।
ओहो, क्या बात है कबूतर, काफ़ी अच्छी तारीफ करी तुमने अपनी। चलो चलो, अब अगला पक्षी कौन है?
चोंच है मेरी बड़ी निराली, सुई हो जैसे सिलने वाली, पत्ते सिलकर घर बनाऊँ, दर्जी चिड़िया मैं कहलाऊं।
हम्म, वाकई दर्जी चिड़िया, तुम तो पत्ते को सिलकर बड़ा ही सुंदर घर बनाती हो। बहुत अच्छे। अब अगला जानवर कौन है? मेरा मतलब अगला पक्षी कौन है?
जानवर खाकर मैं जगह साफ कर देता हूँ, ऊँचे आसमान में उड़ता हूँ, गिद्ध मैं कहलाता हूँ।
वाह गिद्ध, तुम तो काफ़ी सफाई वाले हो, सारी जगह साफ कर देते हो। अब अगला जानवर कौन है? मेरा मतलब अगला पक्षी कौन है?
हरे हरे हैं मेरे पंख, लाल है मेरी चोंच का रंग, हरी मिर्च मैं खाता हूँ, तोता मैं कहलाता हूँ।
अब बंद क्यों नहीं करते ये शोरगुल? यह कैसा झगड़ा? हम सभी में कुछ न कुछ खास है। हमारे पंख, पैर, चोंच और बोली चाहे अलग-अलग हैं, पर हम सभी पक्षी हैं। सोचो अगर हम सब एक जैसे दिखते या एक सा खाते, बोली भी यदि एक सी होती तो कैसे नीरस होती हमारी ये दुनिया, एकदम बोरिंग, है ना? हम्म, तो आपने सुनी इन पक्षियों की बड़ाई। अगर आपको और भी पक्षियों की बड़ाई सुननी है, जानना है वो अपने बारे में क्या कहते हैं, तो ज़रूर खोलना अपनी एन सी ई आर टी की किताब आस-पास कक्षा चार की, और देखना कैसे करते हैं पक्षी अपनी बड़ाई। और अपने आसपास भी ध्यान से सुनना कौन सा पक्षी अपनी बड़ाई कर रहा है। क्या पता कोई गुटरगू करता अपनी बड़ाई कर रहा हो तो कोई काँव काँव करता।